उधारन तीन इन प्रश्णों के मान ग्यात कीजिए पहला पांच की घात रिण दो हमें पांच का घात रिण दो का मान ग्यात करना है यहां हम देखते हैं बच्चों कि घातांग में जो हमारी घात है वहां रिनात्मक है रिनात्मक घात को धनात्मक में बदलने के लिए हम इसे लिखेंगे एक बटा पांच का घात दो यहां पर चुकी हम जानते हैं कि घातांग में एक घात रिनात्मक घात्मक तो दो गुणित पांच लिख सकते हैं बराबर एक बटापांच पंचे पचस्चीस तो हमें एक बटा पच्चिस प्राप्त हुआ यहां उधारण का हल होगा दूसरा एक बटा दो की घात रिण पांच हमें एक बटा दो का घात रिण पांच का मान ग्याद करना है तो इसे हम यहां पे दो का घात रिण पांच रिण आत्मक है इसे धनात्मक में बदनने के लिए हम इसे लिखेंगे दो का घात पांच तो यह धनात्मक हो गया यहां पे हमने घातांग का नियम लगाया है चूंकि एक बटा एक घात रिण एम को हम लिखते हैं एका घात M बराबर दो का घात 5 को कहीं हम इसे गुणा में लिखेंगे तो 2 को हमें 5 बर गुणा करना होंगा 2 गुणित 2 गुणित 2 गुणित 2 गुणित 2 बराबर 2 दुनी 4 चार दुनी 8 आट दुनी 16 दुनी 32 यहां उधारण का हल होगा 3 चार की घात 7 बटे 4 की घात 4 हमें ग्यात करना है 4 का घात 7 बटा 4 का घात 4 बराबर यहां पे हम घात में भाग का नियम का प्रयोग करेंगे तो यहां पे हम अधार चार लिखेंगे और घात को घटाएंगे 7 रिड चार चुकि हम घात आंग में भाग के नियम को जानते हैं चार गुणित चार गुणित चार गुणित चार लिखेंगे चार गुणित चार बराबर 16 गुणित चार और फिर 16 गुणित चार बराबर 64 यहां उधारण का हल होगा